तेरह लाख पचास हज़ार रुपये का गेमिंग पीसी हम बनाने जा रहे हैं। और बड़े अरसे बाद कोई बड़ी बिल्ड आई है, थोड़ी छोटी बिल्डें ज़्यादा आ रही थी तो इसलिए वीडियो भी नहीं आई होगी बड़ी बिल्ड की। बट साढ़े तेरह लाख रुपए one point three four, one point three five million की ये बिल्ड है। रॉग हाइपरियन केस के साथ हम पहले भी दो बिल्ड्स कर चुके हैं, ये तीसरी बिल्ड है। I nine thirteen generation, forty ninety और उसके साथ साथ Z seven ninety H gaming WiFi और सबसे बड़ी बात लियान ली थ्री सिक्सटी। तो ये सारी चीज़ें राइट now in जो है स्टॉक हैं और आपको भी अगर बिल्ड चाहिए तो मिल जाएगी। उसके लिए व्हाट्सअप करना पड़ेगा zero three double one five double two double six eight two WhatsApp करें या फिर हमें अर्जेंट के लिए ना कॉल कर लिया करें दिन को दो बजे से लेकर रात को नौ के दरमियान। Zero five one six one double two seven three two local number पे कॉल करें, फ़ौरन रिस्पॉन्स आ जाएगा। एनीवेज बिल्ड को शुरू करते हैं। अभी ये बिल्ड करनी है और ये हमने भेजनी है लाहौर। फसी बाई की ये बिल्ड है, आ, ये बिल्ड फसी बाई की है। आ, वो डेवलपमेंट का काम करते हैं बट उनको शौक था एक बड़ी बिल्ड का। लाहौर के हैं अपने दोस्त हैं, लाहौर भेजनी है मैंने बिल्ड। और लाहौर में भी हम अपनी ब्रांच करने लगे हैं, मैंने शॉप ले ली है तो एक डेढ़ मंथ में तैयार हो जाएगी। तो इंशाल्लाह उसकी अनाउंसमेंट भी मैं करूँगा जो लाहौर वाली हमारी शॉप बन रही है। तो इंशाल्लाह लाहौर की चीज़ें लोगों को लाहौर में ही मिल जाएंगी। एनीवेज शुरू करते हैं, तो let's go, इसको बिल्ड करना स्टार्ट करते हैं। हाँ तो भाई, हाँ, सबसे पहले मैं आपको इसकी स्पेक्स बता देता हूँ। I nine thirteen generation processor है, इसमें हम फोर्टीन भी लगा सकते थे बट थर्टीन और फोर्टीन के रेट में ज़्यादा फ़र्क है, परफॉर्मेंस में उतना डिफरेंस नहीं है, तो हमने थर्टीन सेलेक्ट किया। अगर फोर्टीन जनरेशन भी चाहिए तो वो भी अवेलेबल है मेरे पास राइट now, but उसकी जो प्राइस है वो दो लाख तीस हज़ार से ऊपर है। ये अभी वन एटी फाइव वन नाइन्टी का है, तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस, पचास साठ हज़ार रुपये का डिफरेंस है और जो परफॉर्मेंस है वो माइनर डिफरेंस है। हाँ, अगर आप ओवर क्लॉक करके उसको मैनेज करते हो तो उसके गीगाहर्ट्ज़ ऊपर चले जाते हैं काफ़ी, बट स्टिल ये बहुत value for money I nine thirteen generation. और मदरबोर्ड हम लगा रहे हैं रॉग स्ट्रिक्स का Z seven ninety H gaming, एक लाख पैंतीस से एक लाख चालीस हज़ार रुपये इसका रेट चल रहा है, कभी एक पचास हो जाता है, तो ये रेट इसका चालीस पचास के दरमियान रहता है, बट ये बहुत अच्छा मदरबोर्ड है, वाईफाई के साथ आता है, इसका नाम है जेड सेवन नाइन्टी हीरो, ठीक है। और उसके बाद रॉग हरकल हर हरकल एक्स इसका नाम है। ये बेसिकली ग्राफिक कार्ड का होल्डिंग स्टैंड है ताकि ग्राफिक कार्ड जो है वो नीचे लटके ना, ठीक है, सैगी ना हो जाए, तो उसके लिए ये बड़ा प्यारा स्टैंड है। अभी मैं लगाऊंगा तो इस केस के साथ बहुत सूट करता है। जो हम केस लगा रहे हैं ये रॉग स्ट्रिक्स का हाइपरियन केस है, जो कि एक लाख पचास से लेके एक लाख साठ हज़ार रुपये इसकी प्राइस है। अभी हमने डेढ़ लाख रुपए का दिया है और ये बहुत आउट क्लास केस है। इसका वेट इतना कि अकेला बंदा उठा नहीं सकता और ये मतलब एक अलग लेवल की चीज़ है, सब मेटल का है। आप इसको हैंग करो कहीं पे, लाइक ये जगहों से आप हैंग कर सकते हो, कहीं पे रख सकते हो। और बिल्ड क्वालिटी तो भाई आउट क्लास है इस केस की। फुल ए टी एक्स साइज का केस है, बड़े से बड़ा ग्राफिक कार्ड, बड़े से बड़ी चीज़ आप इसके अंदर इंटर कर सकते हो और रॉक की चीज़ों के साथ तो प्रॉपर कंपेटेबल है। उसके बाद इसमें जो हम सप्लाई लगा रहे हैं वो वन थाउजेंड वाट के असूस टफ की लगा रहे हैं, जेन फाइव कनेक्टर के साथ आती है, बहुत आउट क्लास सप्लाई है। और असूस टफ की हमेशा से जो प्रोडक्ट्स हैं वो बहुत फिट होती हैं।
एंड फाइनली इसके अंदर जो 4090 है वो हम रॉक का लगाना चाह रहे थे, बट वो बहुत महंगा है, तो इन्होंने ये सिलेक्ट किया जो कि छः लाख पच्चीस हज़ार रुपये का अभी मैंने इनको दिया है। सॉरी छः, हाँ yes six twenty five I think हमने इनको दिया है। बट वैसे ये ग्राफिक कार्ड 650 तक बिक रहा है। 4090 रॉक स्ट्रिक्स MSI सुप्रीम एक्स, ये भी हाई एंड एडिशन है MSI का, और ट्वेंटी फोर जी बी का ग्राफिक कार्ड होता है ये। आप इसमें थ्री डी एनिमेशन करें, बड़े से बड़े काम करें, ये बिल्ड आपका कोई भी काम इजीली हैंडल करेगी, जितनी बड़ी एनिमेशन भी क्यों नहीं बना रहे हो। ठीक हो गया। और फाइनली में जो कूलर लगा रहे हैं ठंडा करने के लिए वो लियान ली गाला हेड लगा रहे हैं, क्योंकि मेरे ख्याल से एक अच्छे बजट में वन ऑफ द बेस्ट जो लिक्विड कूलर है वो यही है लियान ली का। आप इवन असूस का भी लगाते हो ना तो उसकी परफॉर्मेंस लियान ली से कम आती है, लेकिन जो असूस के बहुत अच्छे हैं वो फिर डेढ़ डेढ़ लाख रुपए के हैं। तो कुछ चीज़ें हमने डिफरेंट डाली हैं इसी में। अगर आप कहते हो कि रॉक स्ट्रिक्स का कार्ड लगाना है और रॉक स्ट्रिक्स का ही एलसीडी वाला रीजन 3 का कूलर लगाना है, तो यही बिल्ड आपको कॉस्ट करेगी तकरीबन 16 से 17 लाख रुपए, 2-3 लाख रुपया ऊपर चला जाएगा। ये 13.5 लाख रुपए की बनी है, तो 13.5, 14.5, 15.5, हाँ 16 लाख रुपए की बिल्ड बनेगी अगर कंप्लीट आप रॉक का ही सब कुछ लगाएं। और अगर आपने सप्लाई भी रॉक की लगानी है, असूस रॉक वाली, तो आप समझ लें कि वही बात आ गई, 17 लाख तक बात चली जाती है। एनीवेज अभी हम इसको बिल्ड करना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं इसका मदरबोर्ड बिल्ड करूंगा। इसमें टू टू टी बी की दो एन वी एम ईज भी हैं, एक X six X S seventy blade two T B है जेन फोर की, और डाटा स्टोरेज के लिए टू टी बी एट डाटा की सिंपल वाली है। जो सिंपल वाली है वो अट्ठाईस हज़ार रुपये की है, और जो ये वाली है ये इस टाइम 38,000 की है। और उसके साथ साथ बल्कि अब इसका रेट बढ़ गया, 42 हो गया। उसके साथ sixty thirty two G B D D R five की रैम है छः हज़ार मेगाहर्ट्ज़ की, जो कि 44,000 की है। कंप्लीट बिल्ड की कॉस्ट आई है 13,50,000। तो अभी इसको शुरू करते हैं बिल्ड करना, लेट्स गो। हाँ भाई, Z seven ninety H gaming motherboard सबसे पहले हम ये इसमें लगाएंगे, और ये वाईफाई वाला होता है, ये इसका एंटीना है, ठीक है, इसको बाद में निकालते हैं, अभी हमें नहीं चाहिए। और ये मदरबोर्ड है। H gaming, F gaming, E gaming देखने में तकरीबन सेम ही होते हैं, बट इनके फीचर्स का डिफरेंस होता है। जैसे कि ई गेमिंग के अंदर जेन 5 की सपोर्ट है, इसके अंदर आई थिंक जेन 5 नहीं होती, बट स्टिल मदरबोर्ड की जो लुक और साइज़ है ना वो सेम बड़े जैसे। ये की चैन इसके साथ मिलता है, ये भाई को साथ ही देंगे हम, हम नहीं निकालते यार चीज़ें, वो तो शुगर लगाते हैं, चोरी मैं नहीं करता चीज़ें। ये ये एडिटर छुपाता है हमारा चीज़ें, ये चोर है। देखना अंदर डाल दिया, नहीं निकाला मैंने, असल में बहुत निकालनी है, अब चाहिए ही नहीं। <laughs> बहुत
डब्बा डब्बा साइड पे हो रहा है अब डब्बे पे। बाद में अच्छा ठीक है ठीक है।
बहुत नीचे रखा है मैंने, साइड पे हो रहा है, अजीब। तुझे क्या लगता है वीडियो खत्म होने के बाद निकाल लेंगे हम? अच्छा, मुझे अक्सर लोग आके कहते हैं भाई हमारी चीज़ें ना निकालना, वो सच्ची का समझते हैं कि निकालते हैं, हम नहीं निकालते यार, शुगर लगाते हैं। रैम भाई लांसर लगा रहे हैं 6000 मेगाहर्ट्ज़ की, बड़ी प्यारी रैम एक्सपीजी की, D D R, D D R five, D D R. तो ये लग जाएंगी दो, हम एक छोड़ के लगाते हैं इसको। ओए होए होए, बड़ी सख्त है ये तो, सॉकेट तोड़ दे।
ओके, रैम लग गई। तेरह नौ सौ के भी लगाना है। मेरी बूथी पे क्यों लगा रहा है?
चिट्टा आ रहा है ना आज।
और लाइट तेज है। अरे यार आदिल वहाँ कटर पड़ा है कोई पास?
अपना ही
आए हा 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 हा, ना हूं ना काटने का फैसला फायदा। ये देखो भाई सब तेरह नौ सौ के, तेरह नौ सौ के, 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 के।
इधर नहीं पड़ा था यार।
अरे रातों में मेरा है कि भी रात में नहीं। ये लो भाई सब तेरह नौ सौ के लग गया। कोई कोई कोई। ये लें भाई, प्रोसेसर लग गया, मदरबोर्ड लग गया। अब दो एन वी एम ई लगानी है, दो दो टी बी की। एक हमने लगानी है सेवेंटी ब्लेड जो कि मेन वाली सॉकेट में लगेगी, और एक हम लगाएंगे दूसरी सॉकेट में। ये एस सेवेंटी ब्लेड सात हज़ार एम बी स्पीड वाली जेन फोर, एक ये वाली है, ठीक है, ये यहाँ लगेगी मेन वाली में इस जगह पे। और, और, और दूसरी वाली है ये legend A data extra data storage के लिए। इसकी स्पीड ये जेन थ्री है, ठीक है, लेकिन अच्छी है, मतलब अट्ठाईस तीस हज़ार रुपये में जेन थ्री की टू टी बी की एन वी एम ई। आजकल टू टी बी की हार्ड ड्राइव भी बीस बाईस हज़ार रुपये की हुई हुई है, तो आपको एन वी एम ई मिल रही है, यहाँ लगेगी। असल में स्क्रू ड्राइवर मैं उधर भूल आया हूँ, वो आए तो फिर इसको मैं लगाता हूँ। ठीक हो गया, मदरबोर्ड ऑलमोस्ट रेडी है भाई साहब, चुक के डालेंगे केस में, बस दस्ती रेडी करने वाला सीन है। वैसे ऐसी वीडियो हम काफ़ी टाइम बाद बना रहे हैं, क्योंकि ये बनाता ही नहीं था वीडियो। हमने एक शूट करने वाला लड़का हायर किया था, बट उसके साथ कोई सीन सेट नहीं हुआ टाइमिंग का, वो कम टाइम आता था, हमें किसी टाइम भी ज़रूरत पड़ जाती है, तो मैंने कहा भाई यही, यही शूट करेगा, एडिटर प्लस शूटर। बड़े अरसे बाद मैं बिल्ड कर रहा हूँ यार, अजीब अजीब लग रहा है काम करते हुए। पहले डेली बिल्ड करता था मैं, रात को बिल्ड करना, रात को अकेले वीडियो शूट करना, सामने कैमरा स्टैंड पे लगा के, बहुत मेहनती था पहले मैं।
हाँ। अब बड़े आराम हो गया हूँ।
अब मैं आते ही चार बजे हूँ दुकान में। भाई लाहौर वाली दुकान बन रही है, मैं बता रहा हूँ, वहाँ पे अन्नी डाल देनी है। लाहौर में हफ-, अल हफीज़ मॉल में मैं बना रहा हूँ अभी तो, बस दुकान ली है, अभी टाइम लगेगा उसमें। सत्रह दिसंबर को ये बड़ी वाली शॉप ओपन की थी, सोचा सत्रह दिसंबर को ही वो ओपन करते हैं, कैसा दिया। हाँ तो भाई मदरबोर्ड, मदरबोर्ड रेडी हो गया है, ठीक हो गया। कितना शशका लग रहा है माशाल्लाह, ये चेक करो, शशका होता है इसके अंदर फुल। ये, ये क्या, अबे यार पूरा ही चेप दिया है, इसको यहाँ पे लगेगा ये, ये। चलो मदरबोर्ड को साइड पे करते हैं। अच्छा ये, ये जीपीयू स्टैंड है, ये मैं आपको खोल के दिखाता हूँ, बड़ा फिट है यार, ये बड़ी आउट क्लास चीज़ है। रॉग स्ट्रिकस, ये चेक करो, इसका ये जगह घुमाओ, और ये बहुत फिट है, ये इसका हाइड्रोलिक है, बटन दबाओ, हाय हाय हाय। और ये सारा ए आर जी बी है, बड़ा प्यारा ये जी पी यू स्टैंड लगाएंगे, इसको इधर रख लेते हैं। अब हमने करनी है सप्लाई अनबॉक्स। अच्छा, सप्लाई हम असूस टफ की हज़ार वाट लगा रहे हैं क्योंकि फोर्टी नाइन्टी को जो मिनिमम रिक्वायर्ड है वो हज़ार वाट ही होती है। बट ये सप्लाई की जो वायरें हैं ना वो बड़ी बड़ी फिट हैं, चेक करें, स्लीव्ड वायर्स हैं सारी, बड़ी मज़े की, ठीक है। और इसके अंदर आई थिंक जेन फाइव का कनेक्टर भी है, वो जो नहीं होता फोर्टी नाइन्टी की सीरीज़ वाला, मैं चेक करूँ है इसके अंदर था, होगा होगा होगा, होना चाहिए। ये डायरेक्ट जेन फाइव का पी एस यू का कनेक्टर। इसका फ़ायदा ये होता है कि मसला नहीं आता, हमें कन्वर्टर नहीं लगाना पड़ेगा, तो वायर्स का गंद नहीं होगा, सबसे बड़ा फ़ायदा है। ठीक हो गया। ये सारी वायर्स मैं साइड पे करता हूँ, ये सप्लाई के साथ लगानी है। दो किस्म की पावर केबल्स हैं, केबल टाइयाँ काफ़ी सारी हैं, ये ये सब काम आएगा। तो पावर केबल्स में अंदर ही रहने देता हूँ। सप्लाई बड़ी मज़े की सप्लाई है आर जी बी लोगो के साथ, ये आर जी बी लोगो होता है इसमें। One thousand watt with P C I gen five connector. इसकी जो प्राइस है अभी तो सेवेंटी फाइव है, बट फिलहाल मैंने इनको सेवेंटी टू की बिल की थी क्योंकि पूरी बिल्ड थी थर्टीन पॉइंट फाइव, मतलब तेरह लाख पचास हज़ार रुपये की बिल्ड थी। खैर ये भी होगी साइड पे, डब्बे शब्बे साथ साथ मैं इधर कर लूँ गुम ना जाएँ। भाई बला केस है, इसका इतना वेट है, पंद्रह पंद्रह किलो तो होगा है ना, उठाने नहीं होता एकदम। ये इसकी ये पेज ये खोलेंगे टेप, भाई वैसे बड़ी आउट क्लास चीज़ है, ठीक है, महंगा है, थोड़ा सा ओवर प्राइस कह सकते हो, बट वैल्यू फॉर मनी भी कह सकते हो, मतलब वर्थ बाइंग कह सकते हो, वैल्यू फॉर मनी नहीं, वैल्यू फॉर मनी और चीज़ होती है, ये तो शौकीन लोगों का काम है। चेक करो, हाय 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 हाय। इसके अंदर बड़ी फिट फिट चीज़ें दिखाता हूँ मैं। पहले तो मैं शीशा उतार लूँ इसका, शीशा मैं उतार लूँ फिर बाद में देखते हैं, एक मिनट। अच्छा जी, ये चेक करो, इसके यहाँ पे टूल बॉक्स भी है, यहाँ पे स्क्रूज वगैरह डाल सकते हो। उसके बाद ये जीपीयू होल्डर इसका अपना भी है, बट हम इसमें वो लगाएंगे जो हमारे लिए है रॉक स्ट्रिक्स वाला। और ये सारा आरजीबी पैनल है, इसके अलग से वीडियो मैंने ऑलरेडी की है, यहाँ से सप्लाई का लोगो भी नज़र आएगा। और ये सब मेटल का फ्रेम है, इसका सिंगल फ्रेम है, बहुत हैवी चीज़ है, इसका वेट इतना है ना भाई, मज़ा आ गया। और अभी इसका ये शीशा भी उतार लेते हैं, दोनों तरफ है ना। ओके सो मदरबोर्ड लगाएं सबसे पहले, आई थिंक रॉग स्ट्रिक्स यार बोर्ड लगा लेंगे तो पीछे से इसके वो लग जाएगा। कूलर की ब्रैकेट लगानी है पीछे, कूलर की ब्रैकेट पहले पीछे चमोड़ लेते हैं क्योंकि बाद में पीछे से लगती नहीं है, रोला बन जाता है। तो मैं कूलर किधर है, कूलर लियानली का पकड़ा दे यार भाई साहब कूलर। इसकी सिर्फ मैं ब्रैकेट निकाल लेता हूँ। ये लियानली का वो कूलर है, लियानली गाला हेड, अभी फोर्टी एट थाउजेंड इसकी प्राइस है।
और अच्छा प्राइजेस मैं इसलिए बताता हूँ, लोग मुझे कहते हैं आप प्राइस ज़्यादा बता रहे हो, भाई मैं करंट प्राइस बता रहा होता हूँ। आप गूगल को मेरी प्राइस को क्यों मैच करते हो? अगर आपको चीज़ लेनी है आप हमें कॉल करें, आपको करंट फाइनल प्राइस हम तब बताएंगे। वीडियो में तो एक अंदाज़न प्राइस बतानी होती है, मेरी इन प्राइसेस को लेके आप शेयर कर उन फाइनल प्राइस से कंपेयर करना शुरू कर देते हो जो आपने किसी वेंडर से ली होती हैं। तो मैं तो प्राइस आपको जस्ट अंदाजे के लिए देता हूँ, मैंने कभी भी फाइनल प्राइस वीडियो में नहीं दी आपको। समटाइम मैं यहाँ पे डेढ़ लाख बता रहा हूँ, चीज़ मैंने वो एक पैंतीस की दी हुई होती है। तो बात है डील तो आपने करनी है ना आके, तो ये तो कॉमन सेंस वाली बात है कि भाई वीडियो में मैं फाइनल रेट कैसे बताऊं। आज वीडियो रिकॉर्ड हुई है, अपलोड हो रही है दस दिन बाद, देख रहे हैं आप तीस दिन बाद हो, तो फाइनल तो नहीं ना होगा कुछ भी। ये इसकी ब्रैकेट हम इधर पीछे लगा देंगे, ठीक है, ये चिपक जाती है, इसके अंदर टेप होती है, तो उसका फ़ायदा ये होगा कि बाद में हमें तंगी नहीं आएगी। इसके साथ हमने फिर कूलर को अटैच करना है, तो कूलर की कूलर की चीज़ें इधर ही पड़ी रहें और बोर्ड लगेगा यहाँ पे लाइक this. ये उतारा ही नहीं भाई, बोर्ड कितना फिट बैठा है, आए हाय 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 हाय, क्या बैठे हो जनाब। ठीक हो गया, बोर्ड को लगाते हैं, फिर कूलर बाद में लगेगा। कूलर ऊपर लगाएंगे लिक्विड फ्रंट के। इसके अच्छा फ़ैन सादे होते हैं क्योंकि आरजीबी पैनल हैं इसके अपने, तो fan simple high air flow वाले फैंस हैं, अच्छे फ़ैन लगे हुए हैं। आ, बस सिंपल इसको मैं अब करता हूँ, स्क्रूज लगाता हूँ मदरबोर्ड को, ज़्यादा देर नहीं लगेगी, अभी इसको रेडी कर लेंगे। अच्छा सप्लाई की मैं थोड़ी सी वायर्स लगा लेता हूँ क्योंकि बोर्ड हम लगा चुके हैं ऑलमोस्ट, कूलर भी लगा ली है, बस अब इसमें सप्लाई ऐड करनी है। और हम इसमें डायरेक्ट लगाएंगे, फोर्टी नाइन्टी को डायरेक्ट पावर देंगे पी सी आई फाइव की कनेक्टर के थ्रू, कन्वर्टर नहीं यूज़ करेंगे। तो ये डायरेक्ट लग गई। अबे यार ये लगेगी यहाँ पे, अयो अयो, और क्या क्या लगेगा, साटा पेस्ट आ गई, जी डी नाइन हंड्रेड है, वैसे तो इसमें लगानी चाहिए थी, बोले जी डी नाइन हंड्रेड चल जाएगी। ओके आ, ये कौन सी है, C P U, C P U eight pin. C P U की कितनी लगती हैं इसमें, दो लगेंगी सी पी यू की, C P U, C P U eight pin, दो सी पी यू की लगेंगी, एक जी पी यू की। वायर्स का झंझट भी कम हो जाता है इससे ना, पी सी आई जेन फाइव वाले कनेक्टर से, वो काफ़ी फ़ायदा हो जाता है। ये आ गया, और हमें एक साटा चाहिए, I think एक इनफ है, that's it.
डड्डू हारून भाई कह रहे हैं कि हमारा हमारा टीम जो है वो
हाँ हारून भाई को मैंने बोला पाकिस्तान जीत गया, कहते हैं क्या वर्ल्ड कप, मैं क्या हाँ <laughs> वर्ल्ड कप ही जीता है। हाँ तो भाई तारें जो हैं हमने मैनेज कर दी हैं, ठीक हो गया ऑलमोस्ट। अब इसके ऊपर होता ही है कि कवर लगता है, इस तरह से कवर लगेगा तो ये सारी छुप जाएंगी तारें, बिल्कुल जो हल्की फुल्की भी नज़र आ रही हैं वो छुप जानी है। ये कवर टाइट हो जाएगा अय्या, और ये वाला ये ये कवर लग गया है, तारे सारे छुप गई हैं। अब कार्ड लगाएंगे, कार्ड अभी तक मैंने लगाया नहीं है, बट उसके लिए पहले मैं इसको लगा लूँ कवर को। अच्छा, तो 4090 बाकी कंप्लीट बिल्ड हो गई है, सारी वायर्स वगैरह मैनेज कर दी हैं। जस्ट 4090 अब इसके अंदर लगाना है। ये आ गया 4090, इसके साथ ये माउस पैड आता है। अच्छा, इसका कन्वर्टर हम नहीं यूज़ करेंगे, डायरेक्ट हमारे पास पी सी ए फाइव की सप्लाई थी और ये स्टैंड भी हम ये नहीं लगा रहे, असूस का लगाएंगे। तो ये दो चीज़ें एक्स्ट्रा हैं। जस्ट कार्ड को बाहर निकालना है। ये आ गया जी ग्राफिक कार्ड। अच्छा, इसकी सील अंदर होती है, ये इसकी सील है, बट ये वापस भी लग जाती है। <laughs> ये क्या है? खैर, ये ब्रांड न्यू कार्ड कंडीशन आप देखें ज़रा, 1490 M S I Supreme X, बहुत प्रीमियम चीज़ है भाई। अब इसको खोलते हैं, सारा लगाते हैं। हाँ भाई साहब, चार स्लॉट का कार्ड है, चार का है ना, चार का है, चार स्लॉट का कार्ड है, तो तीन खोलनी पड़ेंगी, एक एक्स्ट्रा। भाई शापर शुपर उतार लेते हैं हमेशा की तरह ये। हाँ भाई, सारी बिल्ड रेडी हो गई है, बस ये ग्राफिक कार्ड लगाना था जो अभी हमने ओपन किया है। इसके पनिये शनिये मैंने उतार दिए हैं सारी, ये ऊपर वाली एक रह गई है, इसको भी उतार देते हैं। उतरे हुए ही सही लगते हैं, लगे हुए नहीं सही लगते। खैर अब इसको ज़रा मैं पुट करूँ। तीन चार स्लॉट का कार्ड है भाई, ठीक ठाक हैवी कार्ड है। <clears throat> कार्ड बैठ गया है, बहुत सॉलिड बैठा है, बड़ी मुश्किल से बिठाया है, थोड़ा सा वो अटक रहा था। खैर कार्ड बिठा लिया, अब इसके स्क्रूज में लगा लूँ। अब पता नहीं मैंने स्क्रू कहाँ छोड़े एग्जैक्ट सारे इसके। हाँ तो भाई ग्राफिक कार्ड फाइनली मैंने इसमें लगा दिया है। अब ये डब्बे डुब्बे साइड पे हम करते हैं यार, ये डब्बे पकड़ो, ये इसके ऊपर आएगा। ओके, ये गन ब्लास्ट मारते हैं। अब इसमें ये लगाना है जो जीपीयू होल्डर था, सारा जलाएंगे भाई, बत्तियाँ ही बत्तियाँ कर देंगे। ये देखो भाई साहब, कार्ड लगा हुआ प्यारा लग रहा है। वैसे रॉक का कार्ड होता और प्यारा लगता है, बट एम एस आई का भी बहुत प्यारा कार्ड है। और हम ये करेंगे, एक तो हम इसको बैक से भी थोड़ा सा सहारा दे देते हैं और दूसरा हम इसको ये लगाएंगे। हाँ भाई, रॉक का जो जीपीयू होल्डर हमने ये लगा दिया है। अब ये बहुत प्रीमियम लगेगा क्योंकि रॉक की बिल्ड है। अगर इसमें रॉक का कार्ड होता तो शायद ये मज़ीद अच्छी लगती, बट ये कार्ड रॉक से ज़्यादा प्यारा है, तो ये भी बहुत प्यारी लगने वाली है और इस स्टैंड की वजह से और ज़्यादा लुक आएगी। अभी हम इसको ऑन करते हैं, मैंने अभी तक इसको ऑन नहीं किया भाई, ऐसे बस जोड़ा है, तो देखते हैं क्या लुक आती है। हाँ भाई फाइनली इसको ऑन करते हैं।
अब यहाँ देख कहाँ ऑन का बटन, ये फर्स्ट क्लिक में ऑन हो गया और बूट भी होने वाला है। होगी ना भाई बत्तियाँ ही बत्तियाँ। ये चेक करो यार, कितना फिट है, सही प्रीमियम चीज़ है ये। और खैर भी तेरह चौदह हज़ार रुपये का, बहुत फिट है। मतलब जीपीयू स्टैंड लगाना ही है तो पता तो लगे फिट सा लगाया है, मज़ा आ गया। और ये भी आरजीबी है। थोड़ा सा ना एक मिनट, ये लाइट को हम उधर करते हैं, अभी लाइट को बंद करते हैं। चेक कर, माशाल्लाह बूट हो गया भाई साहब, पीसी भी बूट हो गया है और everything okay, ten by ten scene हो गया है, फिट लग रहा है। चल इसके आप सिनेमेटिक सिनेमेटिक लेते हैं और ख़त्म करते हैं। पीछे शीशा मैंने लगा दिया, इधर भी शीशा लगाते हैं बाद में रेडी करने के बाद। हेलो भाई, आज की वीडियो में अब काफ़ी इतना है। अब वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ऐसी अगर बिल्ड बनानी है तो कांटेक्ट करें व्हाट्सएप zero three double one five double two double six eight two. और अगर कॉल करनी है दिन को दो से लेकर रात को नौ के दरमियान zero five one six one double two seven three two. और वेबसाइट daddu charger dot com है, बट अभी वो एक्टिव नहीं है, उसको नया बना रहे हैं हम, इंशाल्लाह वेबसाइट भी नहीं एक्टिव आने लगी है। ओके बाय बाय, गुड नाइट, अल्लाह हाफिज़।
Please subscribe to my YouTube channel. Whatever. Okay, thank you.